जय जिनेन्द्र, प्रणाम। प्रगट प्रभावी पुरुषादानी धरणेन्द्र पद्मावती परिपूजिताय भक्तों के वांछित पूर्ण करने वाले देवाधिदेव श्री शंखेश्वर पार्श्वनाथ दादा गुजरात के शंखेश्वर यानी शंखपुर में भव्य जिनालय में विराजमान है। जैन तथा जैनेतर विशुद्ध भाव से दादा की सेवा पूजा कर खुद को धन्य बनाते हैं। इस वीडियो में आप दादा के प्राचीन जिनालय के अवशेष को देखोगे। ग्यारह लाख अस्सी हजार वर्ष प्राचीन गत चौबीसी से पूजे जाने वाले करीबन एक सौ बयासी सेंटीमीटर ऊंचे श्वेत वर्ण के अत्यंत मनोहर पद्मासन मुद्रा में शंखेश्वर पार्श्वनाथ दादा की यह प्रतिमा जी भारत भर में विद्यमान अति प्राचीन जिन प्रतिमाओं में से एक है। शंखेश्वर तीर्थ में यह प्रतिमा जी सत्यासी हजार वर्षों से पूजे जाते हैं। तो चलिए जानते हैं प्रभु जी का रोचक इतिहास। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करिए प्लीज़। समय था उत्सर्पिणी काल का। गत चौबीसी के नौवे तीर्थंकर दामोदर परमात्मा के समय में आषाढ़ी श्रावक जो अति धनवान होने के साथ साथ परमात्मा का परम भक्त था, दामोदर परमात्मा के समसरण में मानव पलसदा में प्रभु जी की परम वाणी श्रवण करते हुए आषाढ़ी श्रावक ने परमात्मा से प्रश्न किया, मुझे मुक्ति कब मिलेगी, मेरा मोक्ष कब होगा? परमात्मा दामोदर ने कहा, अवसर्पिणी काल में आवती चौबीसी में तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ परमात्मा के तुम आर्य घोष नामक गणधर बनोगे और मोक्ष प्राप्त करोगे। आषाढ़ी श्रावक का रोम रोम पुलकित हो उठा। उसने अपनी संपत्ति का सदुपयोग करते हुए दामोदर परमात्मा द्वारा वर्णित पार्श्वनाथ प्रभु की प्रतिमा बनवाकर उसे अपने हवेली के मंदिर में स्थापित कर उनकी पूजा अर्चना करने लगा। आषाढ़ी श्रावक मरकर देवलोक में सौधर्म इंद्र बना। वहाँ पूर्व भव का स्मरण होते ही अपनी हवेली से उसने पार्श्वनाथ प्रभु की प्रतिमा देवलोक में लाकर प्रभु जी की भक्ति भाव और पूजा अर्चना करने लगा। तत्पश्चात यह प्रतिमा जी चौंतीस देवलोक में सूर्यदेव, चंद्रदेव, ईशान देव, वरुण देव, नाग कुमार तथा भवनपति देवों द्वारा पूजे गए। अब महाभारत काल की बात है। द्वारिका में श्री कृष्ण का शासन था। बाईसवें तीर्थंकर श्री अरिष्ट नेमी युवा अवस्था में थे। जरासंध के बढ़ते अत्याचारों को रोकने के लिए श्री कृष्ण ने छप्पन कोटि यादवों के साथ जरासंध से युद्ध प्रारंभ किया। द्वारिका के ईशान कोण से चालू हुआ युद्ध सरस्वती नदी के विशाल किनारे के सेनापल्ली गांव तक पहुंच गया। गोल संग्राम चल रहा था। जरासंध ने अपनी कुल देवी की तपस्या कर जरा नाम की विद्या सिद्ध की और श्री कृष्ण की सेना पर जरा विद्या का प्रयोग किया, जिससे श्री कृष्ण की सेना व्याधि और जरा से पीड़ित होकर मूर्छित हो गई। किंतु श्री कृष्ण, बलदेव व नेम कुमार पर इसका कोई प्रभाव नहीं हुआ। अपनी सेना की यह दुर्दशा देख श्री कृष्ण ने नेम कुमार से इसका उपाय पूछा।
नेम कुमार के निर्देश अनुसार श्री कृष्ण ने अट्ठम तप के साथ पद्मावती देवी की आराधना से पद्मावती देवी को प्रसन्न कर आषाढ़ी श्रावक द्वारा भरवाई हुई पार्श्वनाथ प्रभु की प्रतिमा प्राप्त कर प्रभु जी के नवण जल को सेना पर छिड़का, जिससे जरा का प्रभाव खत्म हो जाने से सेना स्वस्थ होकर खड़ी हो गई। भीषण निर्णायक युद्ध हुआ, जिसमें श्री कृष्ण ने जरासंध का वध कर विजय प्राप्त की। विजय घोषित करने के लिए श्री कृष्ण ने शंखनाद किया। वहां श्री कृष्ण ने नगर बसाकर वही चमत्कारी प्रतिमा जी भव्य जिनालय बनवाकर पार्श्वनाथ प्रभु की प्रतिष्ठा करवाई। शंखनाद किए जाने से नगर शंखेश्वर या शंखपुर के नाम से और प्रभु जी शंखेश्वर पार्श्वनाथ के नाम से प्रसिद्ध हुए। इस जिनालय का जीर्णोद्धार विक्रम संवत 1155 में मंत्री सज्जन शाह ने, विक्रम संवत 1286 में वस्तुपाल तेजपाल ने, उसके कुछ वर्षों बाद राजा दुर्जन साल्य ने करवाया। चौदहवीं शताब्दी में मुसलमान आक्रमणकारियों ने मंदिर को नष्ट कर दिया। प्रतिमा जी कई वर्षों तक लुप्त रहे। सोलहवीं शताब्दी में प्रतिमा जी पुनः प्राप्त हुए और भव्य जिनालय बनवाकर प्रतिष्ठित किए गए। औरंगजेब के शासनकाल में पुनः मंदिर नष्ट कर दिया गया। प्रतिमा जी को गुप्त स्थान पर सालों तक छिपा कर रखा गया। विक्रम संवत 1750 में प्रतिमा जी एक ठाकुर के कब्जे में थे। वह सोने की एक गिन्नी लेकर प्रभु जी के दर्शन करने देता था। विक्रम संवत 1760 में प्रतिमा जी पुनः प्राप्त कर मुख्य मंदिर के चारों ओर बावन डेरियों से युक्त भव्य कलात्मक जिनालय बनवाया गया। धरणेंद्र देव, पद्मावती देवी, चकेश्वरी देवी तथा अन्य देव कुलिकाएं बनवाई गई। मुख्य मंदिर के दाहिने ओर के मंदिर में भीड़ भंजन पार्श्वनाथ तथा बाईं ओर के मंदिर में अजितनाथ प्रभु विराजमान हैं। यहाँ चौदह नंबर की डेरी में छोटे पार्श्वनाथ प्रभु भी अति चमत्कारी हैं। दादा का जितना गुणगान करें कम है। दादा के चमत्कार तो इतने हैं कि एक पुस्तक लिखी जा सकती है। Subscribe please. जय जिनेंद्र।